fatak pay application से Personal Loan kaise lete hain, चलिए आज के इस वीडियो में हम सीखते हैं। दोस्तों, अगर आप fatak pay application से Personal Loan लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। मैं आपको इस वीडियो में आज फुल प्रोसेस के साथ बताऊंगा कि fatak pay application से कैसे आपको लोन अप्लाई करना है। अगर आप fatak pay application से लोन लेते हैं तो कितना आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा और कितने दिनों के लिए आप fatak pay application से Personal Loan ले सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि fatak pay application से कितने रुपये का Personal Loan मिलता है और कितना आपको इंटरेस्ट देना पड़ता है, ताकि आपको बाद में लोन लेने के बाद कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए, यहाँ पर आपको fatak pay application से एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपये तक का Personal Loan मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको जो लोन आपको दिया जाएगा उस पर जो आपको इंटरेस्ट लगेगा वो आपको बारह परसेंट से लेकर पैंतीस परसेंट एनुअल इंटरेस्ट आपको यहाँ पर लग जाएगा। ठीक है, यानी कि मंथली अगर यहाँ पर इंटरेस्ट देखें तो मंथली आपको यहाँ पर जो है एक परसेंट से लेकर दो परसेंट का इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको जो लोन मिलेगा वो आपको यहाँ पर जो है तीन महीनों से लेकर छत्तीस महीनों तक के लिए मिल जाएगा। अब मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल अगर बताऊं कि यहाँ पर अगर आप दस हज़ार बीस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो आपको कितना मोटा मोटी यहाँ पर चार्ज वगैरह देकर चुकाना होगा। तो देखिए, यहाँ पर एग्जाम्पल बताया गया है कि अगर आप बीस हज़ार रुपये का लोन बारह महीनों के लिए लेते हैं तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा बीस परसेंट पर एनम, यानी कि एनुअल इंटरेस्ट आपको बीस परसेंट देना होगा। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको प्रोसेसिंग फ़ी पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी आपको नब्बे रुपये देना होगा। अगर आप इस लोन को मंथली ईएमआई पर चुकाते हैं तो आपको मंथली ईएमआई देना होगा अठारह सौ तिरपन रुपये। ठीक है, टोटल आपका इंटरेस्ट बनेगा दो हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये। अगर आप इस एप्लीकेशन से बीस हज़ार रुपये का Personal Loan लेते हैं तो आपको टोटल रीपेमेंट करना होगा बाईस हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये। ठीक है, अब मैं आपको चलिए लोन अप्लाई करने का प्रोसेस बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको fatak pay application को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है। Then install करने के बाद ओपन पे क्लिक करके ओपन करना है। यहाँ पर आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करके आप नीचे कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर आपको खाली बॉक्स को टिक करके एक्सेप्ट एंड अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप फिर अलाउ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद प्रोसीड, एक ओटीपी रिसीव्ड होगा जिस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट।
अब आप एप्लीकेशन के होम पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको फटाक क्रेडिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपली इस, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, आपका जो पैन कार्ड नंबर है वो यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर नीचे क्लिक करेंगे।
अब आप पैन डिटेल्स सबमिट कर देंगे। आप आएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पर आपको अपना आधार डिटेल्स को वेरीफाई करना होता है। इसके लिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा वेरीफाई विथ डिजी लॉकर का, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। आप आ जाएंगे डिजी लॉकर के वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ओटीपी वगैरह आता है जिसको आपको सबमिट करना है। तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डाल के नेक्स्ट करना है। अब आप आधार कार्ड नंबर डाल के नेक्स्ट करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर डाल के आपको सबमिट पे क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज में आपका जो डिजी लॉकर का सिक्योरिटी पिन आपने बनाया था वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आप डिजी लॉकर से पहली बार यहाँ पर जो है केवाईसी कर रहे हैं तो आपको एक सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन बनाने के लिए कहा जाएगा। आपको सिक्योरिटी पिन बना लेना है और डन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपका आधार केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना मंथली इनकम जो आपका है वो डालना होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एंटर योर मंथली इनकम, आपका जो भी मंथली इनकम है वो आपको डाल देना है। मैं आपको और एक चीज़ बता दूं, यहाँ पर आपका मंथली इनकम कम से कम बीस हज़ार रुपये से ऊपर डालना है, उससे कम नहीं डालना है। इससे क्या होगा, आपका लोन मिलने का चांसेस बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा टाइप ऑफ रेसिडेंस, आपका जो घर है वो खुद का है या मतलब रेंट में रहते हैं वो आपको सेलेक्ट करके नीचे ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप आएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पर आपको एक सेल्फी अपलोड करना होता है। उस सेल्फी को अपलोड करने के बाद यहाँ पर सबमिट करना होता है। तो यहाँ पर आपको एक क्लियर सेल्फी अपलोड कर देना है। अब आप सेल्फी अपलोड करेंगे, उसके बाद आपके एप्लीकेशन को चेक करने के बाद आपको जो लोन अप्रूवल मिलना है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने जो पैन कार्ड नंबर डाला था उस पर मुझे यहाँ पर दस हज़ार रुपये का लोन अप्रूवल मिल चुका है, जिसको मैं अभी डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। टोटल मुझे दस हज़ार रुपये का अमाउंट मिला है। अब हो सकता है आपको यहाँ पर जो है इससे कम अमाउंट का भी लोन अप्रूवल मिले या इससे ज़्यादा अमाउंट का भी मिले, यह आपके डिटेल्स पर डिपेंड करता है। आपको क्या करना है, सारा खाली बॉक्स को दोनों को टिक करके नीचे ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेप्ट ऑफर का, एक्सेप्ट ऑफर पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको तीन डिटेल्स को कंप्लीट करना है। तीनों डिटेल्स आप कंप्लीट कर लेंगे, आपका जो लोन अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा ऐड नॉमिनी डिटेल्स, इसमें आप अपना नॉमिनी डिटेल्स ऐड करेंगे। उसके बाद ऐड बैंक डिटेल्स पे क्लिक करके आप अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स ऐड करेंगे। उसके बाद सेट ऑटो पे पे आप क्लिक करके अपना ऑटो पे सेटअप कंप्लीट करेंगे। इससे क्या होगा, जो भी आपका किस्त बनेगा वह किस्त आपके बैंक अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाएगा। इसके लिए आप सबसे पहले ऐड नॉमिनी डिटेल्स पे क्लिक करेंगे।
Then next page पर आप यहाँ पर नॉमिनी डिटेल्स ऐड करेंगे। यहाँ पर नॉमिनी का नाम डालेंगे, नॉमिनी का मोबाइल नंबर डालेंगे, नॉमिनी से आपका क्या रिलेशन है वो सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद ऐड नॉमिनी पे क्लिक करके नॉमिनी डिटेल्स को ऐड करेंगे। अब नॉमिनी डिटेल्स ऐड करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ऐड बैंक डिटेल्स, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप बैंक डिटेल्स ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप अपने बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे, यहाँ पर बैंक का नाम डालेंगे जिस बैंक में आपका अकाउंट है, यहाँ पर अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद फिर से यहाँ पर अकाउंट नंबर डालेंगे। देन उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब बैंक डिटेल्स ऐड करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सेटअप ऑटो पे, यानी कि सेट ऑटो पे का, आपको सिंपली सेट ऑटो पे पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप ऑटो सेटअप को किसके थ्रू कंप्लीट करना चाहते हैं, बैंकिंग के थ्रू या यूपीआई के थ्रू, वो आप यहाँ पर चूज करेंगे। देन नेक्स्ट पेज में आप जिस बैंक को यहाँ पर जो है ऑटो सेटअप के लिए सेट कर रहे हैं वह बैंक डिटेल्स ऊपर में आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको जो है मेथड चूज़ करने का, नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड के थ्रू आप ऑटो सेटअप को कंप्लीट करना चाहते हैं। अगर आपके पास अकाउंट का नेट बैंकिंग है तो आपको नेट बैंकिंग के थ्रू कर लेना है, अगर आपका नेट बैंकिंग नहीं है तो आपको डेबिट कार्ड के थ्रू कर लेना है। तो मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग को सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद कंटिन्यू। देन नेक्स्ट पेज पर आपको यहाँ पर अपना पूरा अकाउंट डिटेल्स ऐड करके यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा ऑथेंटिकेट का। ऑथेंटिकेट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर जो है ऑटो सेटअप को कंप्लीट कर लेना है। अब दोस्तों आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा नीचे कंटिन्यू का। कंटिन्यू पे क्लिक करके आप एप्लीकेशन को यहाँ से सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपका जो भी लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है वो आपके बैंक अकाउंट में एक से दो घंटे के अंदर, ठीक है, एक से दो घंटे के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से अभी आप फटाक पे एप्लीकेशन से Personal Loan अप्लाई कर सकते हैं, Personal Loan ले सकते हैं। अगर आप fatak pay एप्लीकेशन से Personal Loan लेना चाहते हैं तो मैंने आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है कैसे आपको fatak pay एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करना है और कैसे आपको बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।